Hello, welcome to Chinmayi cakes and classes. Free basic to professional cake series में लास्ट video में हमने हमारे केक में fig & honey flavour की फिलिंग बनाई, उसके साथ ही केक को अच्छी तरह से क्रम कोट किया है, देन आधा घंटा उसे फ्रिज में स्टोर किया। अब इस video में हम हमारे केक को फाइनल फिनिशिंग देंगे, मतलब फाइनल टच देंगे। क्रम कोटिंग टेक्निक से हमारे स्पॉन्ज के क्रम्स अच्छी तरह से सेट हो जाते हैं और हमारे केक का फाइनल फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया मिलता है हमें। तो चलिए, यहाँ पर हमने क्रम कोटिंग के बाद आधा घंटा केक को फ्रिज में स्टोर करने के बाद यहाँ पर फाइनल टच देना स्टार्ट किया है। पहले तो हमने टॉप पर क्रीम स्प्रेड की, उसके बाद साइड्स में भी इस तरह से क्रीम स्प्रेड करनी है। आप सभी जानते हैं ये हमारे cake series बिल्कुल फ्री है और उसी के साथ ये हमारे सारे वीडियोस इन डिटेल आपको दिखाए जाएंगे। इन डिटेल इसमें जो कुछ भी हमने ट्रिक्स यूज़ की है वो इन डिटेल आपको समझाई जाएगी, सिखाई जाएगी। एक्चुअली हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका एक क्वेश्चन था कि मेरे घर में एसी नहीं है तो फ़ैन तो चालू करना पड़ता है, तो क्रीम ड्राई भी हो जाती है, तो क्या कर सकते हैं। देखिए, जब क्रीम ड्राई होती है तो आप थोड़ा सा नॉर्मल वाटर स्प्रे कीजिए, जैसा मैंने अभी किया उस तरह से आपको नॉर्मल वाटर स्प्रे करना है। देन अगेन स्क्रैपर की मदद से या पैलेट नाइफ की मदद से धीरे धीरे फिनिशिंग कर लेना है। देखिए, मेरे पास भी ऐसी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं केक का फिनिशिंग कर पाती हूँ ना, उसी तरह से आप लोग भी डेफिनेटली कर सकते हो। सिर्फ ये सारी आपको ट्रिक्स यूज़ करनी है ताकि आप समर सीज़न में भी बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग कर पाए। यह मैंने बिल्कुल video स्लो किया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि हम इस तरह से धीरे धीरे ये क्रीम तो निकाल लेंगे पहले, उसके बाद इस तरह से स्क्रैपर घुमा लेंगे। देखिए, ये प्रोसीजर तीन या चार बार आपको रिपीट करनी पड़ती है, उसके बाद हमारे केक का फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया मिलता है हमें। चलिए मान लेते हैं कि हमारा हाथ इतना फाइन फिनिश नहीं हुआ है, तो हम कौन सी ट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं केक को डेकोरेट करने में। तो देखिए, यहाँ पर हमने केक के ऊपर थोड़ा सा नॉर्मल वाटर स्प्रे किया, उसके बाद ग्रीसिंग ब्रश पर भी थोड़ा सा वाटर स्प्रे किया। देन इस तरह से आपको ग्रीसिंग ब्रश मूव नहीं करना है, सिर्फ टर्न टेबल मूव करना है। तो हो चुका ना डिज़ाइन। कोई मैटर नहीं करता कि आपका हाथ कितना फाइन है और कितना नहीं, लेकिन हमें फिनिशिंग सीखना ही है, ये बात तो हमेशा ध्यान में रखिए। तो चलिए, उसके बाद हम इस तरह का पेपर टॉपर ले रहे हैं। आपने कई बार देखा होगा कि इस तरह के पेपर टॉपर मोस्टली केक के ऊपर से इसमें इंसर्ट किए जाते हैं या उसकी स्टिक निकाल दी जाती है और केक के टॉप पर इसे अच्छी तरह से स्लीपिंग मोड में बिछा दिया जाता है। लेकिन इस केक में हम थोड़ा सा अलग ट्राई करेंगे कि उसे साइड से हम स्टिक करेंगे।
तो पहले तो टॉपर को थोड़ा सा साइड से बेंड कीजिएगा, उसके बाद इस तरह से स्टिक कीजिएगा। बिल्कुल थोड़ा सा ही प्रेस कीजिएगा, ये आसानी से स्टिक हो जाता है। और अगर आपके एरिया में इस तरह का टॉपर नहीं भी मिल रहा है तो आप क्या करेंगे, फ़ोटोशॉप में जाइएगा, उसके बाद फ़ोटोग्राफ़र वाले भैया से इस तरह की प्रिंट ले लीजिएगा, क्योंकि उनके पास जो पेपर होता है उसके ऊपर अच्छी तरह से वो प्रिंट आ जाती है और वो प्रिंट साइड से कट कीजिएगा तो बन जाएगा अच्छा वाला टॉपर, है ना। तो चलिए यहाँ पर हम ड्रेस डेकोरेट करेंगे डॉल का। तो इसके लिए हमने क्रीम ली है, उसके बाद फूशिया ये जेल कलर हमने लिया है। अगर आपके पास ये कलर अवेलेबल नहीं है तो आप रेड कलर भी ले लो। देखिए बिल्कुल मैच हो रहा है, है ना। तो चलिए अब हमने एक स्टार नोज़ल लिया है, लेकिन वो नैरो टिप वाला स्टार नोज़ल है। यहाँ पर इस नोज़ल पर ये नंबर तो है 133, लेकिन मैं इसके बारे में श्योर नहीं हूँ क्योंकि ये मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है, तो यहाँ जो नंबर है वो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद हमने क्रीम मतलब पाइपिंग बैग में थोड़ा सा ड्रिपिंग कर लिया उसी कलर का, देन हमने क्रीम उसमें पोर कर ली और इस तरह से डॉल का बहुत ही बढ़िया ड्रेस बना लेंगे। समर सीज़न में बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि जब पाइपिंग बैग में क्रीम फिलअप करते हैं तो जल्दी से वो मेल्ट हो जाती है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, दो पाइपिंग बैग यूज़ करेंगे, क्योंकि कई कई बार ऐसा होता है कि हमारे हाथ में हीट ज़्यादा होती है तो क्रीम जल्दी से पिघल जाती है। और एक दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर देखिए, जब हम किचन का टॉप क्लीन करते हैं तो गाला के वगैरह हम वो पोछा यूज़ करते हैं, मतलब वो जल्दी से ड्राई भी हो जाता है और अच्छी तरह से क्लीन भी हो जाता है किचन टॉप। तो उस तरह के आप गाला का वगैरह अदरवाइज़ किसी भी ब्रांड का लो लो, वो अच्छी तरह से पानी से भिगो लीजिए, निचोड़ लीजिए और पाइपिंग बैग जब आप होल्ड करते हो तो उसके बाद हाथ में वो भी आप होल्ड कीजिएगा, मतलब वो ठंडा रहेगा तो क्रीम आपकी पिघल नहीं जाएगी। अब हम थोड़ा सा अलग डेकोरेशन ट्राई कर रहे हैं। तो बटर पेपर पर इस तरह का एक ट्री बना है। मेरी ड्राइंग इतनी तो अच्छी नहीं, लेकिन ट्राई तो करना ही है ना। तो एक पेड़ बनाया हमने, उसके बाद डबल बॉयलर मेथड से, मतलब नीचे पतीले हमने थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया है, उसके ऊपर डार्क कंपाउंड हमने डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर लिया। देन हम इसे पाइपिंग बैग में भर लेंगे और उसे एक छोटा सा कट दे देंगे और इस तरह का चॉकलेट का पेड़ बनाएंगे। लेकिन जब भी आप समर सीज़न में इस तरह के डेकोरेशन ट्राई करते हो तो एक बात ध्यान में रखिएगा, अदरवाइज़ आपकी केक की डिलीवरी का डिस्टेंस, मतलब जहाँ पर आप केक डिलीवर कर रही हो वो आपके घर से बहुत दूर है, तो आप हमेशा एक टेक्निक तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा कि इसे डबल कोट दीजिएगा। मतलब जब आपका पेड़ बन जाएगा चॉकलेट का, उसके बाद ये अच्छी तरह से जम जाएगा चॉकलेट, देन अगेन इसे एक कोट देना ज़रूरी है।
और अगर आपने कोटिंग नहीं दी, डबल कोटिंग नहीं दी तो क्या प्रॉब्लम आता है ये मैं आपको आगे चल के ज़रूर दिखा दूँगी। तो चलिए यहाँ पर हमने टूथपिक लगा दी, उसके बाद इस तरह से कोटिंग कर ली, लेकिन यहाँ पर दो कोटिंग हमें देनी ही है। उसके बाद 10 मिनट तक इसे फ्रिज में सेट करेंगे। 10 मिनट बाद ये अच्छी तरह से डिमोल्ड भी हो जाता है, लेकिन याद रखिए यहाँ पर हमें दो बार कोटिंग देनी है तो दो बार इसे फ्रिज में सेट भी करना है। मान लीजिए आपने एक ही बार कोटिंग दी तो देखिए क्या नतीजा हुआ, मतलब ये टूट गया, तो ये डिलीवरी टाइम, डिलीवरी के टाइम भी टूट सकता है, मतलब हमारा केक तो स्पॉइल हो जाएगा ना। तो इस तरह की गलती आप नहीं करेंगे। देन हमने यहाँ पर एक पाइपिंग बैग ली है, उसे वी शेप कट दिया है और जो हमारी क्रीम बच गई थी वही हमने यहाँ पर यूज़ की है। और इस तरह से हम चॉकलेट का पेट डेकोरेट कर रहे हैं। और मैंने यहाँ पर नीचे बटर पेपर लिया है क्योंकि मेरे भी हाथ में हीट ज़्यादा है, तो इस तरह का बटर पेपर लिया है। एक साइड कवर हो जाने के बाद हमने वो चॉकलेट का पेड़ केक में इंसर्ट कर लिया और दूसरी तरफ से भी क्रीम से डेकोरेट कर लिया। थोड़ा मैं इन डिटेल आपको दिखा दूँ कि हमारे चॉकलेट के पेड़ दिखते कैसे, और इन सारी वीडियोस की लिंक भी मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो आप वहाँ जाके भी अच्छी तरह से इन डिटेल भी देख सकते हो कि कैसे हमने ये पेड़ बनाया है और किस तरह से हमने ये पेड़ केक डेकोरेशन में यूज़ भी किए हैं। ये हमारा Evergreen Princess थिम केक है, तो इसमें हमने इस तरह के छोटे-छोटे पेड़ बनाए हैं। आप बटर पेपर पर भी इस तरह के चॉकलेट के ट्रीज़ बना सकते हो और उसी के साथ आप ओ एच पी शीट पर भी इस तरह के चॉकलेट के पेड़ बना सकते हैं। ये डेकोरेशन का बहुत ही सिंपल और बढ़िया तरीका है क्योंकि इससे केक में चार चांद लग जाते हैं। हमने एक रक्षाबंधन थिम केक बनाया था, उसमें भी हमने ये ट्रिक यूज़ की थी, लेकिन हमने उस वीडियो में एक मैसेज भी दिया था कि जो हमारा एनवायरनमेंट है, जो एनिमल्स है, जो ट्रीज़ है, हमें उनसे भी प्यार करना चाहिए, हमें उन्हें भी राखी बांधनी चाहिए, मतलब वो है तो ही हम हैं, है ना। तो मैं आपको एक झलक उसकी भी दिखा दूँ कि ये डेकोरेशन कितना बढ़िया लगता है। इन सारी वीडियोज़ की हमने लिंक तो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो चलिए अब हमारा जो केक अभी डेकोरेशन करना थोड़ा सा बाकी रह गया है वो हम डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो पेड़ बनाए, उसके बाद इसी कलर से, मतलब जो डॉल के ड्रेस का कलर है उसी से उन्हें डेकोरेट कर लिया। और जो क्रीम हमारी डॉल के ड्रेस में से बच गई थी उसे छोटे-छोटे फ्लावर्स बनाए। देन जो हमारे पास शुगर बॉल्स होते हैं जो कि एडिबल होते हैं वो भी हम थोड़ा सा इसमें यूज़ करेंगे। और उसी के साथ यहाँ पर हमने यूज़ किए हैं गोल्डन फ्लेक्स जो कि हमने घर पर बनाया है। मतलब गोल्डन फ्लेक्स भी आप घर पर बना सकते हो, इसका भी इन डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर है। मतलब ये सारी डेकोरेशन अगर हमारे पास अवेलेबल है तो हमारा केक मतलब बहुत ही बढ़िया तरीके से डेकोरेट हम ज़रूर कर सकते हैं।
और अगर आपने हमारे basic to professional cake series का नाइन्थ video ध्यान से देखा होगा तो आपको पता ही होगा कि हमने होममेड प्रीमिक्स बनाया है, लेकिन वहाँ पर जेएमएस पाउडर हमने यूज़ किया था, वो भी ऑन डिमांड ऑन रिक्वेस्ट हमने यूज़ किया था। तो उससे हमारा प्रीमिक्स बन गया डेढ़ कप का, मतलब वन एंड हाफ। तो उसमें से हमने एक कप प्रीमिक्स से ये वाला स्पॉन्ज बेक कर लिया, उसमें हमने fig & honey फिलिंग दी है और ये इस तरह से बिल्कुल यूनिक तरीके से हमने डेकोरेट कर लिया। रह गई बात हमारे आधे कप प्रीमिक्स की, तो उस आधे कप से भी हमने एक छोटा सा स्पॉन्ज बेक कर लिया है और उसमें जो फिलिंग हमने यूज़ की है वो भी हमारा एक यूनिक प्रीमियम फ्लेवर है, जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर है सुचित्रा मैम, उनकी ऑन रिक्वेस्ट पर, उनकी ऑन डिमांड पर हमने वो थोड़ी सी अलग टाइप की फीलिंग उसमें यूज़ की है। फीलिंग तो बढ़िया है ही, लेकिन उसी के साथ साथ उसका डेकोरेशन हमने तीन अलग अलग टाइप से किया है। तो अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगती है, आपको इससे बेनिफिट मिलता है, तो डेफिनेटली आप ये video शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इसका बेनिफिट मिले, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके सारे वीडियोस हम इन डिटेल आपके लिए शूट कर रहे हैं। तो अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रीमियम फ्लेवर के साथ और बहुत ही बढ़िया डेकोरेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.